नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। कोरोना वायरस की तीसरी लहर की आशंका के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोपहर 3:30 बजे अहम मीटिंग बुलाई है। इस मीटिंग में कोरोना की मौजूदा स्थिति पर चर्चा की जाएगी। साथ ही महामारी से निपटने के लिए अब तक उठाए गए कदमों का रिव्यू भी होगा। जानकारी के मुताबिक बैठक में स्वास्थ्य मंत्रालय, कैबिनेट सचिव और नीति आयोग भी शामिल होगा। इस दौरान कोरोना की संभावित तीसरी लहर से निपटने के लिए नई पहलुओं पर भी चर्चा की जाएगी। उधर केंद्रीय गृह मंत्रालय के तहत आने वाला National Institute of Disaster Management तीसरी लहर के मद्देनजर मिल रही चेतावनियों पर अध्ययन कर तीसरी लहर से लड़ने की तैयारियां कर रही है। इस पैनल ने पीएमओ को भी भेजी अपनी रिपोर्ट में कहा है कि तीसरी लहर का पीक अक्टूबर में हो सकता है। साथ ही ये भी कहा गया है कि इस बात के पर्याप्त साक्ष्य नहीं मिले हैं कि बच्चों पर इस वायरस का ज्यादा असर होगा, लेकिन वायरस के फैलने से बच्चों में खतरा बढ़ सकता है क्योंकि भारत में बच्चों को टीका अब तक नहीं लग चुका है। तो बता दें, कोरोना की तीसरी लहर को लेकर हर रोजाना आशंका जताई जा रही है और चिंता जताई जा रही है। ऐसे में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3:30 बजे बैठक बुलाई है। बैठक में गृह मंत्रालय और स्वास्थ्य मंत्रालय, नीति आयोग के सदस्य भी शामिल होंगे। ऐसे में तीसरी लहर को लेकर इस बैठक में चर्चा की जाएगी और उसको लेकर जो गाइडलाइंस है उसके तहत चर्चा होगी और आगे की तैयारियां की जाएंगी। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और असंतुष्ट चल रहे मंत्री टीएस सिंह देव मंगलवार सुबह दिल्ली में आज कांग्रेस नेता राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे। छत्तीसगढ़ में नेतृत्व परिवर्तन को लेकर बघेल और टीएस सिंह के बीच कुछ समय से खींचतान चल रही है और इस लिहाज से राहुल गांधी के साथ होने वाली बैठक बेहद ही महत्वपूर्ण है। बैठक में प्रभारी पीएल पुनिया भी मौजूद रहेंगे और कयासों का बाजार गर्म है कि क्या कांग्रेस 2.5 साल बाद छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री बदलने जा रही है। कांग्रेस ने कभी भी छत्तीसगढ़ में 2.5 साल तक के फॉर्मूले की बात नहीं कही, लेकिन टीएस सिंहदेव के लोग शुरू से अंदर खाने ये दावा करते रहे कि उन्हें आखिरी 2.5 सालों में मुख्यमंत्री बनाने का वादा किया गया था। 2.5 साल हो चुके हैं और टीएस नाराज भी चल रहे हैं। ऐसे में आज सुबह राहुल गांधी से बघेल और टीएस की होने वाली मुलाकात के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि नेतृत्व परिवर्तन होने या ना होने को लेकर जो सस्पेंस चल रहा है अब वो हो सकता है कि जल्द ही वो खत्म हो जाए।
दिल्ली में 2 दिन हुई तेज बारिश ने मौसम को सुहाना बना दिया है। बारिश पर ब्रेक लगने के बाद उमस काफी हो चुकी थी और ऐसे में सोमवार को भी कुछ इलाकों में बारिश हुई है, लेकिन दिन में धूप निकलने से लोगों के पसीने छूट गए। मौसम विभाग ने बुधवार और बृहस्पतिवार की तेज हवाएं चलने और शुक्रवार और रविवार को बारिश होने की संभावना भी जताई है। ऐसे में दिल्ली में बीते शनिवार से सावन की झड़ी लगी थी, जो कि रविवार सुबह तक जारी रही। सोमवार को भी सुबह कुछ इलाकों में भारी बारिश हुई और सुबह 8:30 बजे तक 1.2 मिलीमीटर और शाम 5:30 बजे तक 2.1 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई थी। वहीं अधिकतम तापमान 35.2 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 26.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और सबसे ज्यादा अधिक तापमान जो है 36.9 डिग्री सेल्सियस पीतमपुरा केंद्र पर दर्ज हुआ है। ऐसे में मौसम विभाग की माने तो अभी मंगलवार को भी हल्की बारिश होने की संभावना है और उसके बाद 2 दिन बारिश पर ब्रेक लगेगा। इस दौरान 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा भी चल सकती है। वहीं उसके बाद 27 और 29 अगस्त को फिर से बारिश का दौर शुरू होगा। इसके बाद बारिश का दौर थमना भी शुरू हो जाएगा। तो लगातार दिल्ली में बीते कई दिनों से बारिश पड़ रही है। ऐसे में लोगों को उमस भरी गर्मी से आराम तो मिल रहा है और लेकिन बारिश जो है वो अपने साथ तमाम दिक्कतें ज़रूर लेकर आई है। कई जगहों पर जल जमाव जैसी समस्या पैदा हो जाती है। हालांकि बारिश के बाद धूप निकलने से उमस भरी गर्मी से भी लोगों को जूझना पड़ रहा है। लेकिन आज भी दिल्ली एनसीआर में बारिश की मौसम विभाग ने संभावना जताई है। साथ ही कहा है कि 2 से 3 दिन तक बारिश जो है वो पड़ सकती है। उसके बाद बारिश पर ब्रेक लगेगा और फिर एक बार 29 और 30 अगस्त को बारिश का सिलसिला जो है वो फिर से शुरू हो सकता है। Uttarakhand विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन यानी कि आज मंगलवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी अनुरूपक बजट पेश करेंगे। विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल की अध्यक्षता में हुई कार्य मंत्रणा समिति की बैठक में मंगलवार को सदन पटल पर रखे जाने वाला बिजनेस तय हुआ है। Uttarakhand विनियोग 2021-22 का अनुरूपक विधेयक 2021 के अलावा सरकार 6 और विधेयक सदन पर पटल रखेगी और ऐसे में सदन में पेश होने वाले अनुरूपक बजट के 5300 करोड़ रुपए का होना का अनुमान लगाया जा रहा है। ऐसे में बता दें कि 16 अगस्त को प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक में अनुरूपक बजट के प्रस्ताव करने को मंजूरी दी गई थी और इसमें आवश्यक संशोधन करने का अधिकार भी कैबिनेट ने मुख्यमंत्री को दे दिया था। ऐसे में मुख्यमंत्री बता दें वित्त मंत्री भी हैं, इसीलिए मंगलवार को वो सदन में बजट पेश करने वाले हैं और आगे का बिजनेस तय करने के लिए बुधवार को फिर से कार्य मंत्रणा समिति की बैठक भी होगी। यानी कि Uttarakhand का विधानसभा सत्र कल से शुरू हुआ है। 5 दिवसीय ये विधानसभा सत्र मानसून का Uttarakhand का होने वाला है और इसके बीच आज मंगलवार को पुष्कर सिंह धामी सरकार पहला अनुरूपक बजट पेश करने वाली है। ऐसे में कल दिवंगत विधायकों को विधानसभा में श्रद्धांजलि दी गई थी और उसके बाद कार्रवाई की गई थी और कुछ समय बाद जो विधानसभा है उसको आज सुबह 11 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया था। आज सुबह एक बार फिर से 11 बजे विधानसभा की कार्रवाई शुरू होगी और ऐसे में आज पुष्कर धामी सरकार जो है वो पहला अनुरूपक बजट जो है वो पेश करने वाली है। हालांकि बीते कई दिनों पहले एक बैठक हुई थी जिसमें बजट पेश करने को लेकर मंजूरी दी गई थी और अनुमान लगाया जा रहा है कि जो बजट आज पेश होगा 5300 करोड़ रुपए का अनुमान इस पर लगाया जा रहा है कि इतने का ये बजट जो है वो हो सकता है। गृह मंत्रालय के तहत आने वाले एक संस्थान की ओर से गठित विशेषज्ञ समिति ने आशंका जताई है कि देश में सितंबर और अक्टूबर के बीच कभी भी कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है। इसके साथ ही समिति ने टीकाकरण की रफ्तार को और तेज करने का सुझाव भी दिया है। दरअसल राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की ओर से गठित विशेषज्ञ समिति ने यह भी कहा है कि बच्चों के वयस्कों के समान जोखिम होगा और बड़ी संख्या में बच्चों के संक्रमित होने की स्थिति में बाल चिकित्सा अस्पताल, डॉक्टर और उपकरण जैसे वेंटिलेटर, एम्बुलेंस आदि की उपलब्धता मांग के अनुरूप नहीं हो सकती है। प्रधानमंत्री कार्यालय को सौंपी गई इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में सिर्फ 7.6% लोगों का ही पूरी तरह से टीकाकरण हो पाया है। अगर वर्तमान टीकाकरण दर में वृद्धि नहीं की गई तो देश में महामारी की अगली लहर के दौरान प्रतिदिन 6 लाख मामले आ सकते हैं। तो देश में कोरोना को लेकर हर रोजाना तीसरी लहर को लेकर नई नई आशंका जताई जा रही है। ऐसे में टीकाकरण पर सबसे ज्यादा जोर देने की मांग की जा रही है, क्योंकि अब सरकार के और स्वास्थ्य मंत्रालय हर कोई जानता है कि अब कोरोना से किसी तरह बचा जा सकता है तो टीकाकरण ही एकमात्र सहारा है। इसीलिए लोगों को ज्यादा से ज्यादा टीका लगवाने की अपील की जा रही है। हालांकि अभी 7.2% भारत के लोगों को ही पूरी तरह से टीका लग पाया है, यानी कि बहुत ज्यादा बड़ी संख्या है। ऐसे में जिनको टीका अभी लगना है, या तो एक डोज लगनी है या दोनों ही डोज लगनी है, तो इसलिए अब सरकार जो है तीसरी लहर को देखते हुए टीकाकरण पर भी सबसे ज्यादा जोर दे रही है और ऐसे में तैयारियों को और ज्यादा तेज कर रही है। इसीलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आज सर्वदलीय एक बैठक बुलाई है जिसमें कोरोना की तीसरी लहर को लेकर जो है चर्चा की जाएगी।
पंजाब में जालंधर दिल्ली राष्ट्रीय राजमार्ग और रेलवे ट्रैक चौथे दिन भी जाम है, लेकिन राहत की बात है कि किसानों ने पंजाब बंद की कॉल वापस ले ली है। जी हां, किसानों के साथ प्रशासन की एक लंबी बैठक हुई जिसमें तय हुआ कि मंगलवार को किसानों की 3 बजे पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ बैठक होगी, जिसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह गन्ना खरीद के नए रेट की घोषणा कर सकते हैं। ऐसे में किसान नेता मंजीत सिंह राय ने कहा कि हमने साबित कर दिया है कि गन्ने की प्रति क्विंटल लागत 470 रुपए पर आ गई है और फिर भी हम पहले 400 रुपए की मांग कर चुके हैं, तो उसी पर कायम रहेंगे। उन्होंने पंजाब बंद की कॉल को वापस ले लिया है और मंगलवार को चंडीगढ़ में 3 बजे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ बैठक होगी। उसके बाद ही अगर सुनवाई नहीं हुई तो फिर पंजाब बंद का ऐलान फिर से किया जाएगा और तब तक जालंधर में राष्ट्रीय राजमार्ग और रेलवे ट्रैक जाम ही रहेगा। ऐसे में कैप्टन सरकार ने गन्ने की कीमत 325 रुपए प्रति क्विंटल तय की है। किसान नेताओं का कहना है कि इसे बढ़ाया जाए और गन्ना किसानों ने 20 अगस्त से हाईवे जाम करने की भी घोषणा की थी, जिसके बाद 4 दिन से रेल और राष्ट्रीय राजमार्ग पर यातायात जो है वो पूरी तरह से ठप हो गया है। इसमें गन्ने की कीमत 400 रुपए करने और 200 करोड़ का बकाया देने की मांग भी की गई थी। हालांकि आज कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ किसानों की बैठक है, तो उम्मीद है कि कुछ न कुछ नतीजा इस बैठक के बाद जरूर निकलेगा और किसान जो पिछले 4 दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं, रेलवे मार्ग और राष्ट्रीय राजमार्ग जो बाधित किया हुआ है उसे भी जल्द से जल्द खोल देंगे। काबुल में फंसे भारतीयों को वापस लाने का सिलसिला लगातार जारी है। दुशांबे से एयर इंडिया विमान के जरिए कुछ और भारतीयों को दिल्ली लाया जाएगा। बता दें, कल इन भारतीयों को काबुल से दुशांबे पहुंचाया गया था और ऐसे में दुशांबे से भारतीयों के साथ अफगान, सिख और हिंदू परिवार भी भारत पहुंच रहे हैं। तालिबान के अत्याचार से बचकर भारत आ रहे सिख समुदाय के लोग काबुल गुरुद्वारे से अपने साथ पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब की 3 प्रतियां लेकर आज दिल्ली आने वाले हैं। गुरु ग्रंथ साहिब की ये तीनों प्रतियां दिल्ली के न्यू महावीर नगर गुरुद्वारे में रखी जाएंगी और अफगानिस्तान में तालिबान कब्जे के बाद लगातार खराब होते हालातों के बीच भारत सरकार के रिस्क और रेस्क्यू ऑपरेशन मिशन काबुल के जरिए लगातार हिंदुस्तानियों को सुरक्षित निकाला जा रहा है। ऐसे में भारत सरकार अपने नागरिकों के अलावा अफगानी सिख और हिंदुओं को भी वापस ला रही है। अफगानिस्तान में हालात दिन पर दिन कितने बदतर होते जा रहे हैं, उसका खौफनाक तस्वीर अफगानिस्तान से रेस्क्यू कर लाए जा रहे लोगों की आंखों से साफ दिख रहा है। इसीलिए जल्द से जल्द भारत सरकार भी ये फैसला कर लिया है भारत सरकार ने कि जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा लोगों को वापस भारत लाया जा सके जो वहां पर फंसे हुए हैं। इसीलिए रोज जो है रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हालांकि आज भी एक विमान दिल्ली पहुंचने वाला है जिसमें कई भारतीय शामिल होंगे। कल भी एक विमान आया था। रोजाना विमान आ रहे हैं जिसमें 100 या उससे ज्यादा संख्या में भारतीय जो है वो वापस आते दिख रहे हैं। जातिगत जनगणना के सवाल पर बिहार में एक दूसरे के धुर में विरोधी पार्टियां एक मंच पर आ गई हैं। नीतीश की अगुवाई में 10 दलों के प्रतिनिधिमंडल की पीएम से मुलाकात के पूर्व बीजेपी नेता सुशील मोदी ने भी इस मांग के प्रति पार्टी की प्रतिबद्धता जताई है। दरअसल बिहार में जाति जनगणना के बहाने सभी दल अलग अलग सियासी दांव आजमा रहे हैं। बीते 1.5 दशक में राजद का आधार यादव और मुसलमानों तक ही सीमित रह गया है। राजद अब इसी बहाने ओबीसी में शामिल अन्य जातियों में अपना खोया आधार फिर से पाना चाहते हैं। यही वजह है कि राजद इस मुद्दे पर कोई मौका नहीं गंवाना चाहता है। दूसरी ओर नीतीश राजद के इसी सियासी दाव को समझ रहे हैं। वो नहीं चाहते कि सामाजिक न्याय के मुद्दे पर राजद को जेडीयू पर बढ़त मिले। यही वजह है कि जाति जनगणना के मुद्दे ने जब भी तूल पकड़ा तो नीतीश ने उसे अपने हक में करने की कोशिश की। दो बार बिहार विधानसभा से इसके पक्ष में सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित कराया और ऐसे में प्रतिनिधिमंडल में बीजेपी नेता जनक राम भी शामिल रहे थे। दरअसल बीजेपी लंबे संघर्ष के बाद दलितों और अति पिछड़े जातियों की पैठ बना पाई है। उसे पता है कि इस मुद्दे पर ढुलमुल रवैया अपनाने से उस पर फिर से अगड़ी जाति की पार्टी का ठप्पा लग जाएगा। यही वजह है कि बीजेपी ने विधानसभा में इससे संबंधित प्रस्ताव का दोनों बार समर्थन भी किया था। हल्द्वानी जिले में डेंगू ने दस्तक दे दी है। पहला मामला अल्मोड़ा से सामने आया है। दरअसल डेंगू का मरीज हल्द्वानी की सुशीला तिवारी अस्पताल में भर्ती है, जहां उसका इलाज चल रहा है। डेंगू का मामला आने के बाद जिला प्रशासन अलर्ट हो चुका है और अस्पताल में डेंगू वार्ड बनाने की तैयारी चल रही है। जबकि सुशीला तिवारी अस्पताल में 300 बेड का डेंगू वार्ड बनाया जा चुका है।
ऐसे में डीएम के मुताबिक जिले के हर सरकारी अस्पताल में डेंगू वार्ड तैयार किया जाएगा और इसके अलावा मेडिकल की एक टीम को भी डेंगू लिहाज से तैयार किया जा रहा है, जो जलभराव वाले इलाकों की मॉनिटरिंग करेगी और उन जगहों पर मेडिकल छिड़काव भी करेगी। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग के साथ कोऑर्डिनेशन भी किया जा रहा है कि जिससे कि डेंगू के मामलों में से तेज सख्ती से निपटा जा सके। और ऐसे में नैनीताल के जिलाधिकारी के मुताबिक एक मेडिकल की टीम को रामनगर, कालाढूंगी और हल्द्वानी की हर लोकेशन पर नजर रखने को कहा गया है।
एक लार्ज स्केल पर हम लोग अब अभियान चला रहे हैं, केवल गौजाजाली में ही नहीं और उसको पूरे जिले में जिन जिन क्षेत्रों में आशंका रहती है कि जल भराव की स्थिति आएगी और खासकर ये प्लेन्स के एरियाज में रामनगर हो, कालाडूंगी हो, हमारा लाल कुआं हो और हल्द्वानी का क्षेत्र है, तो वहाँ पर सोर्स रिडक्शन पर हम लोग काम करेंगे। और ये एहतियात के तौर पर आज हमारी टीम भी चली गई होगी मेडिकल की। और नगर निगम के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में जितने भी हमारे ग्राम विकास अधिकारी हैं, पटवारी हैं, उन सबको हम इसमें इन्वॉल्व करेंगे।
सितारगंज में हॉकी के जादूगर सिमरनजीत सिंह का भव्य स्वागत समारोह आयोजित किया गया। बता दें, सर्वप्रथम कार्यक्रम में मुख्य अतिथि सिमरनजीत सिंह, विशिष्ट अतिथि Manoj Goyal, chairman Ramesh Goyal, managing director Mahesh Mittal ने मां सरस्वती के चित्र के सामने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। हॉकी के चैंपियन सिमरनजीत सिंह ने जयपुरिया स्कूल के बच्चों का संबोधित भी करते हुए कहा कि पढ़ाई के साथ साथ खेल पर भी ध्यान दें, क्योंकि खेल के फील्ड में बहुत कुछ संभव है। आज मैंने ओलंपिक में देश का और अपने क्षेत्र का नाम ऊंचाइयों तक पहुंचाया है, तो ये सब मेहनत और लगन से ही संभव हुआ है। कभी भी जीवन में हार नहीं माननी चाहिए। और इस दौरान मैनेजिंग डायरेक्टर महेश मित्तल ने कहा कि 41 साल बाद देश को मेडल दिलवाने वाले हॉकी के चैंपियन को हम 21वीं सदी का हॉकी का जादूगर ही कहेंगे। तो बता दें, कार्यक्रम आयोजित किया गया था जिसमें हॉकी के टीम के खिलाड़ी सिमरनजीत सिंह पहुंचे थे और उनका भव्य स्वागत किया गया था। उसी लिए ये समारोह रखा गया था और उन्होंने बोलते हुए वहां बच्चों को संबोधित करते हुए कहा कि मेहनत से हर कुछ संभव है। आज जिस तरह से मैंने ओलंपिक में अपने देश का, अपने क्षेत्र का नाम रोशन करा है, ये सिर्फ और सिर्फ मेहनत और लगन के बलबूते ही हुआ है। इसीलिए हर क्षेत्र में हमें मेहनत करनी चाहिए और कभी भी हमें हार नहीं माननी चाहिए। हालांकि इस बता दें, मैनेजिंग डायरेक्टर भी वहां पर शामिल हुए थे, जिन्होंने कहा कि हम इन्हें 21वीं सदी का जादूगर ही कहेंगे, क्योंकि भारत ने 41 साल बाद ओलंपिक में जीता है मेडल और ऐसे में इन्हें 21वीं सदी का जादूगर ही कहा जाएगा।
2022 के विधानसभा चुनाव में अब कुछ ही महीने बाकी बचे हुए हैं और तमाम राजनीतिक पार्टियां पूरी तरह से चुनाव की तैयारियों में जुट गई हैं। एक तरफ बसपा 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर ब्राह्मणों का वोट बैंक साधने के लिए बड़े बड़े सम्मेलन कर रही है, तो बीजेपी किसानों को नए कृषि कानूनों के फायदे गिनाने में लगी हुई है। वहीं आरएलडी पार्टी जगह जगह भाईचारा सम्मेलन कर लोगों को अपनी ओर खींचने के प्रयास में जुटी हुई है। इसी क्रम में आरएलडी ने भी बुढ़ाना में भाईचारा सम्मेलन का आयोजन किया, जहां आरएलडी के पूर्व विधायक नवाजीश आलम, पूर्व मंत्री धर्मपाल बालियान और पूर्व मंत्री योगराज सिंह आदि मौजूद रहे। इसके अलावा भी आरएलडी के तमाम दिग्गज नेताओं ने भाईचारा सम्मेलन में भाग लिया और सभी ने बारी बारी से जनता को संबोधित भी किया और 2022 के विधानसभा चुनाव में एकजुट होने का आह्वान भी किया है। वहीं राष्ट्रीय लोक दल के राष्ट्रीय महासचिव त्रिलोक चंद त्यागी ने मीडिया से भी बातचीत की और बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि जो भाईचारा टूटा था उसको जोड़ने का काम शुरू कर दिया गया है। जो दिन और भाईचारा चौधरी चरण सिंह जी के जमाने में थे उसी को फिर से लाने का काम किया जा रहा है। इस दौरान आरएलडी के तमाम नेताओं ने मंच से जनता को संबोधित किया और महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर बीजेपी सरकार पर तंज कसते हुए भी नजर आए।
विधानसभा चुनाव में 2022 के विधानसभा चुनाव में कुछ ही महीने बाकी हैं। तमाम राजनीतिक पार्टियां पूरी तरह से मैदान में कूद चुकी हैं और वहीं एक तरफ बीएसपी लगातार ब्राह्मणों को साधने के लिए बड़ी बड़ी सम्मेलन कर रही है, बड़ी बड़ी जनसभाएं कर रही है, तो वहीं आरएलडी भी अब मैदान में है। वह तो वहीं एक तरफ बीजेपी लगातार किसानों को मनाने में लगी है। 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर खास बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है आरएलडी के पूर्व विधायक है नवाजिश आलम। 2022 के विधानसभा चुनाव नजदीक है और लगातार आरएलडी भी अब ताल ठोक रही है, लगातार जनसभाएं कर रही है, भाईचारा सम्मेलन कर रही है, क्या कहेंगे?
देखिए, आज हमने शुरुआत करी बुढ़ाना विधानसभा क्षेत्र से। बुढ़ाना विधानसभा और शाहपुर ब्लॉक के दोनों ब्लॉक के हमने यहाँ लोगों को इनवाइट किया था। सभी बड़ी भागीदारी से कोई गांव ऐसा नहीं बचा, हिंदू हो या मुसलमान हो, 36 बिरादरी का संगम आज हमें यहाँ देखने को मिला। और हमारी उम्मीद यह है कि हम अपनी राष्ट्रीय लोकदल पार्टी और हमारे नेता माननीय जयंत चौधरी जी को हाथों को मजबूत करेंगे और 36 बिरादरियों के संगम से हमारी पार्टी को मजबूत करेंगे।
किसान आंदोलन लगातार जारी है, क्या लगता है किसान आंदोलन जारी है, इस बार कहीं ना कहीं सरकार से किसान नाराज हैं, क्या उसका आरएलडी को बेनिफिट मिलेगा?
देखिए, किसान तो 4.5 साल से नाराज है, महंगाई चरम सीमा पर है, आप डीजल के रेट देख लें, आप गैस के रेट देख लें, आप पेट्रोल के रेट देख लें, आप खाद के रेट देख लें। 4.5 साल से इस सूबे के अंदर योगी जी की सरकार है, एक रुपया भी गन्ने का योगी जी ने नहीं बढ़ाया। जो पिछली हुकूमतें रही, आप लोगों के सामने रिजल्ट है, सब में कोई सी सरकार बची हो सब में पैसा बढ़ा। तो किसान तो बेहाल है, और बल्कि किसान नहीं, जो छोटा व्यापारी है और जो बड़ा व्यापारी है, सबके कारोबार पे असर डाला। और इसी का नतीजा है कि uttar pradesh के अंदर से बदलाव की लहर चल रही है।
पंचायत चुनाव की बात की जाए तो पंचायत चुनाव में आरएलडी का अच्छा खासा दबदबा देखने को मिला, लेकिन ब्लॉक प्रमुख के चुनाव हो या फिर जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव हो, उनमें धाराशाही होती नजर आई, यानी हारती नजर आई। क्या कहेंगे?
देखिए, एक हमारे बगल का जिला है बागपत, वहां पर राष्ट्रीय लोकदल का जिला पंचायत का अध्यक्ष बने। हम लोगों ने यहाँ जिले में मेहनत करी, अपने 17 जिला पंचायत के मेंबर और हमारे जितने इस विधानसभा क्षेत्र के 4 मेंबर हमारी पार्टी के जीत कर आए। लेकिन सत्ता का दुरुपयोग भारतीय जनता पार्टी ने किया और सत्ता के दुरुपयोग का जितनी भी मशीनरी थी, चाहे उसमें सरकारी मशीनरी हो और जितनी भी मशीनरी सरकार की हो सकती है, उन लोगों ने यहाँ जिला पंचायत में अपना मनमाने तरीके से काम किया। उसका नतीजा ये हुआ कि हमें यहाँ पर शिकस्त होनी।
मामला तो अभी आप भाषण सुना ही होगा। मामला यही है कि जो समाज में एकता टूटी है उसको फिर कायम करना और चौधरी चरण सिंह जी वाले दिन लौटाने हैं, उसी के लिए हम प्रयास कर रहे हैं लोगों को समझाने कि हम हिंदू मुसलमान में ना बटें, जातियों में ना बटें, किसानी पे इकट्ठे हों, हम अपने वर्गों पे इकट्ठे हों, हम रोजगार के सवाल पर इकट्ठे हों, हम किसान की फसलों के दाम पर इकट्ठे हों, हम इन कामों पर इकट्ठे हों, इसलिए सम्मेलन किया।
जालौन के कोंच 8 रेलवे स्टेशन तक संचालित होने वाली देश की सबसे छोटी 14 किलोमीटर वाली रेल लाइन पर फिर से एक बार रेल गाड़ी दौड़ने लगी है, जिससे लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है और लोग ट्रेन के साथ सेल्फी लेकर अपनी पुरानी यादों को ताज़ा करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले 1.5 साल से इस कोच 8 शटल ट्रेन का संचालन रेलवे ने कोरोना के चलते बंद कर दिया था, जिससे कोंच नगर वासियों और क्षेत्रीय लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। इसके साथ ही कोंच का रेलवे स्टेशन भी वीरान पड़ा हुआ था, लेकिन क्षेत्रीय सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री भानु प्रताप सिंह वर्मा के प्रयासों के चलते 23 अगस्त से रेलवे द्वारा इस छोटी रेलगाड़ी का संचालन फिर से शुरू कर दिया गया है, जिससे नगरवासियों और यात्रियों में काफी खुशी भी देखने के लिए मिल रही है। आपको बता दें कि कोंच नगरवासी इस ट्रेन को अपनी आन बान शान के रूप में देखते हैं। वहीं पहले भी इस ट्रेन का किराया 10 रुपये हुआ करता था, लेकिन अब किराए में 3 गुना बढ़ोतरी करते हुए 30 रुपये कर दिया गया है। good morning India में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.